दोस्तों, अगर आपने YouTube पर बिल्कुल नया चैनल बनाया है तो तुरंत आपको ये दोनों Setting करना चाहिए। अगर पहला Setting जो आपको बताने वाला हूं उसे अगर आप नहीं करते हो तो आपका चैनल सर्च में नहीं आएगा। अगर आप YouTube पर अपने चैनल को सर्च करते होंगे तो आपका चैनल नहीं दिखता होगा, तो दिखेगा भी नहीं। तो पहला Setting करने से आपका चैनल सर्च में आएगा। और दूसरा जो Setting आपको बताने वाला हूं, अगर इसे अगर आप नहीं करते हो तो आपका चैनल मोनेटाइज ही नहीं होगा। यानी कि यूट्यूब से अगर आपको पैसा कमाना है तो ये दोनों Setting आपको करना होगा। तो दोनों Setting करने के बाद आपका चैनल सर्च में भी आएगा और आपका चैनल मोनेटाइज भी होगा। सेकंड Setting जो आपको बताने वाला हूं, अगर उसे नहीं करते हो तो आपका चैनल पर एक हज़ार सब्सक्राइबर, चार हज़ार हाउस वॉच टाइम भी कंप्लीट हो जाएगा ना, फिर भी आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। तो चलिए, अगर आप एक यूट्यूबर अगर बिल्कुल नया चैनल आपने बनाया है तो आपको अपने चैनल में दोनों Setting जरूर करना है। और अगर आपका चैनल पुराना भी है तो फिर भी चेक कर लो, क्योंकि हो सकता है कि आपने इस Setting को करके नहीं रखा होगा। तो दोनों Setting करना जरूरी है। तो वो दोनों Setting कौन सा है मैं चलिए आपको इस वीडियो में बताता हूँ। चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का मैं यहाँ पे विनर देखो, इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ एंड अपना कम्युनिटी पोस्ट में एंड अपना Telegram Group में। तो जाके पहले भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड सपोर्ट करो। और नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आना चाहते हैं, अपने चैनल का प्रमोशन करवाना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में आपको कुछ भी प्यारा सा कमेंट कर देना है। उसके बाद अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं तो आपका चैनल में एक साथ तीनों जगह प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अब दोस्तों देखिए, मैं आ चुका हूं मोबाइल स्क्रीन पर। चलिए मैं आपको पहला Setting बताता हूं। अगर आप इसे नहीं करते हो तो आपका चैनल सर्च में नहीं आएगा। और अगर आपने नया नया चैनल बनाया है ना तो जाकर सर्च कर लेना, आपका चैनल कहीं पर नहीं दिखता होगा। लेकिन जो आपको बताने वाला हूं इसको करने के बाद आपका चैनल सर्च में आएगा हंड्रेड परसेंट। और दूसरा सेकंड Setting वो तो आपको जरूरी करना है, क्योंकि उसे नहीं करते हो तो आपका चैनल मोनेटाइज ही नहीं होगा। तो यहां पर देखिए, आपको पहला Setting करने के लिए क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल के जो क्रोम ब्राउजर होता है ये वाला, ठीक है, इस क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। आपको अपने Youtube Channel में Setting करना है, लेकिन आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। अब यहां पर देखिए, उसके बाद आपको यहां पर सर्च करना है youtube dot com या फिर इस लोगो पर कर सकते हो क्लिक। मैं करता हूं क्लिक। अब जैसे क्लिक करते हो आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस आएगा। यहां पर देखिए आपको जाना है, इस थ्री बिंदु पर क्लिक करना है ऊपर वाला पर, और यहां पर देखिए आपको डेस्कटॉप साइट जो आपको मिल रहा है यहां पर, इस पर आपको करना है क्लिक, टिकअप कर देना, ठीक है। डेस्कटॉप साइट पर आप जैसे क्लिक करते हो तो आपके सामने डेस्कटॉप के जैसा ओपन हो जाएगा। अब यहां पर देखिए आपको जो मिल रहा है छोटा सा एक लोगो, यहां पर इस लोगो पर आपको क्लिक करना है कॉर्नर में, ठीक है। तो मैं करता हूं इस पर क्लिक। अब क्लिक करने के बाद यहां पर देखिए, यहां पर आपको मिल रहा है दो नंबर में एक ऑप्शन यूट्यूब स्टूडियो, तो बस आपको इस पर करना है क्लिक। अब इस पर इसे क्लिक करते हो तो आपका यूट्यूब का बीटा स्टूडियो ओपन हो जाएगा। यहीं से आपको पहला Setting अपने चैनल में करना है। कौन सा Setting है चलिए मैं आपको दिखाता हूं, जरूरी है करना है। यहां पर देखो, जब आपका इस प्रकार ओपन हो जाएगा, अब देखिए यहां पर सबसे नीचे कॉर्नर में एक Setting का आइकन छोटा सा दिखेगा यहां पर, ठीक है। जूम भी कर सकते हो पेज को, यहां पर देखिए कॉर्नर में यहां पर दिख रहा है, बस इस पर आपको यहां पे करना है क्लिक। अब इस पर से क्लिक करते हो तो देखिए आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस आ जाएगा। यहां पर दो नंबर में एक ऑप्शन आपको मिलेगा चैनल का, तो चैनल का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको कर देना क्लिक। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपने चैनल का कुछ कीवर्ड डाला हूँ। मेरे चैनल का नाम क्या है, सेकंड चैनल का है नाम ये यूट्यूबर ज्ञान। तो यहाँ पर देखिए मैंने डाला हूँ यूट्यूबर ज्ञान, यूट्यूब ज्ञान, यूट्यूबर ज्ञान, Manoj De, technical Yogi, tech champion support. तो मैंने मतलब चार पांच कीवर्ड डाला हूँ। अब देखिए आपको क्या करना है, आपका चैनल का नाम जो भी है, मान लीजिए आपका चैनल का नाम है सुनील टेक्निकल, टेक्निकल सुनील, तो आपको क्या करना है, टेक्निकल सुनील, टेक्निकल सुनील, तो सुनील टेक्निकल, तो टेक्निकल, तो सुनील, इस प्रकार से आपको लिखना है। कभी कैपिटल में, कभी स्मॉल में, इस प्रकार से आपको कम से कम पाँच दस टैग डालना है। जिस प्रकार से मैंने एक टैग, दो टैग, तीन टैग इस प्रकार से डाला हूँ ना, तो इस प्रकार से आपको भी डालना है। अपने चैनल का नाम कभी स्मॉल लेटर में पूरा, कभी कैपिटल लेटर में, कभी थोड़ा कैपिटल थोड़ा स्मॉल, इस प्रकार से आपको मतलब पाँच छः दस कीवर्ड आपको डाल देना है। अब इनसे क्या होगा कि इन कीवर्ड को डालने के बाद आपका देखना दूसरे दिन आपका चैनल सर्च में आएगा। अगर यूट्यूब पर आप सर्च करेंगे अपना चैनल तो आपका चैनल सबसे टॉप में दिखेगा। तो ये हो गया पहला Setting. अगर आपको चैनल को सर्च में लाना है तो इसको जरूरी है करना। अब चलिए मैं आपको दूसरा Setting बताता हूं कि दूसरा कौन सा Setting करना है जिसके बाद आपका चैनल मोनेटाइज होगा। अगर उसे नहीं करते तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। तो दूसरा भी Setting करने के लिए आपको कहीं दूसरे जगह जाने की जरूरत नहीं है। आपको अपने मोबाइल के यहाँ पे जो क्रोम ब्राउजर होता है इसको आपको ओपन करना है। अब जैसे ओपन करेंगे देखिए आपको फिर से यहाँ पर youtube.com लिखकर सर्च करना है या फिर इस लोगो पर करना है क्लिक। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूं लेकिन आगे आपको नहीं जाना है। पहले यहाँ पर देखो डेस्कटॉप साइट आपको ऑन नहीं करना है। अब देखिए जैसे होगा ओपन, तो यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट ओपन नहीं करना है, यहाँ पर आपको अपने लोगो पर करना है डायरेक्टली क्लिक, ठीक है। अब इस लोगो पर मैं करता हूं क्लिक। अब क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है मैनेज योर गूगल अकाउंट, तो बस इस पर आपको करना है क्लिक। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ मैनेज योर गूगल अकाउंट पर। अब देखिए आपका जीमेल आईडी यहाँ पर दिखेगा, यानी कि आपका जीमेल आईडी का जितना सारा Setting होता है यहाँ पर दिख जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको जाना सेकंड Setting पर, यहाँ पर सिक्योरिटी पर, और सिक्योरिटी पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको इस प्रकार से स्क्रॉल करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखेगा टू स्टेप वेरिफिकेशन, जो ये दिख रहा है इसे करने से क्या होता है दोस्तों, देखिए जब अपने चैनल को मोनेटाइज के लिए भेजेंगे तो आपका एक हज़ार सब्सक्राइबर चार्जर हो उसको वॉच टाइम दोनों चाहिए, प्लस में ये भी चाहिए आपका channel two step verification on होना चाहिए आपका जीमेल आईडी पर। तो इसे करने के बाद ही आप रिव्यू के लिए भेज सकते हो। अगर ये नहीं किया होगा आपके चैनल में तो आप अपना चैनल को मोनेटाइज नहीं कर सकते हो। तो इसे करना जरूरी है। और इसको करने से और एक बेनिफिट है कि आपका चैनल का एक अलग लेवल का एक सिक्योरिटी मिल जाता है, यानी कि कोई अगर आपका चैनल को हैक वगैरह कर रहा है ना तो ये अलग सिक्योरिटी बन जाएगा और एक टू स्टेप मतलब वेरिफिकेशन, जो कि क्या होगा जब भी कोई लॉगिन करना चाहेगा तो उस टाइम और एक ओटीपी मांगेगा उसको, तब लॉगिन कर पाएगा। तो कहीं ना कहीं अपने चैनल को सिक्योर कर सकते हो, सिक्योरिटी ज़्यादा बढ़ा सकते हो अपने चैनल का इसे करने के बाद। और आप जब मोनेटाइजेशन के लिए अपने चैनल को भेजेंगे तो उस टाइम ये जरूरी ऑन होना चाहिए, उसके बाद ही मोनेटाइज करेगा। क्योंकि अब पहले होता था बिना टू स्टेप वेरिफिकेशन का, लेकिन अब आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर चाहिए रहा वॉच टाइम और प्लस में टू स्टेप वेरिफिकेशन भी ऑन चाहिए।
तब जाके आपका चैनल मोनेटाइज होता है। तो ये था ऑप्शन, इसको ऑन करना, ये दोनों Setting को आपको अपने चैनल में, अगर आपने यूट्यूब पर नया चैनल बनाया है तो आप कभी ना कभी आपको पैसा कमाना है यूट्यूब से, मोनेटाइज करना है, तो मोनेटाइज करने से पहले आपको ये काम को कर लेना है। इससे करने से अभी कर लो, अभी कर लो ताकि आगे चलकर आपका चैनल में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो पहला Setting करने से आपका चैनल सर्च में आएगा और दूसरा Setting करने से आपका चैनल आप मोनेटाइज को भेज सकते हो। तो ये था दोनों Setting. अगर आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करना। चलिए मिलता है दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।